नमस्कार दोस्तों, हम देख रहे हैं बॉन्ड ड्यूरेशन और उसमें भी हम मॉडिफाइड ड्यूरेशन देख रहे हैं। और इससे पहले मैंने मॉडिफाइड ड्यूरेशन के दो वीडियो अपलोड किए हैं। एक में मैंने पूरी थ्योरी बताई है कि ये क्या है वगैरह, जो आप, आप आपके स्क्रीन पे अभी आप देख रहे हो वो मैंने वहाँ पर बताया है थ्योरी वीडियो में। और उसके बाद में मैंने एक उसका फंक्शन आता है एम ड्यूरेशन नाम का, उसका इस्तेमाल कैसे करके हम मॉडिफाइड ड्यूरेशन कैसे कैलकुलेट करते हैं वो बताया है। ठीक है, अभी हम मॉडिफाइड ड्यूरेशन, ये मॉडिफाइड यानी मैकेली Modified Duration हम अभी Math formula से देख लेंगे। ठीक है, तो मैंने पहले भी वीडियो में कहा था और पहले दो वीडियो में कहा था कि ये जो बॉन्ड का प्राइस होता है वो इंटरेस्ट रेट बढ़ते हैं तो फिर बॉन्ड का प्राइस उसके अपोजिट में घट जाता है, यानी इंटरेस्ट रेट और बॉन्ड का प्राइस इसका रिलेशनशिप जो होता है वो अपोजिट होता है। ठीक है, तो वही हम अभी देखेंगे कि अगर वो एक परसेंट बढ़ता है कोई बॉन्ड इंटरेस्ट रेट तो उसका प्राइस कितना क्रैश होता है, इसे, इसका जो कैलकुलेशन है उसे हम Modified Duration कहते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए हमने अगर पीवी फंक्शन से हमने किसी बॉन्ड का प्राइस निकाला है और अभी आप देख रहे हो कि यहाँ पर छः परसेंट मैंने इंटरेस्ट रेट लिया है। तो अगर मैं देखो इसको यहाँ पर प्राइस आप देखिए नीचे जो प्राइस है यहाँ पर वन थाउजेंड रुपीज़ दिखा रहा है, वो हमने पीवी फंक्शन से कैलकुलेट किया है और अभी यहाँ पर जो रेट है वो सिक्स परसेंट बता रहा है। तो हम देखते हैं कि इसको हम सेवन परसेंट करते हैं तो आप देखिए देखोगे कि बॉन्ड का प्राइस क्या होता है। ठीक है, जैसे मैंने सेवन परसेंट कर दिया यहाँ बॉन्ड का प्राइस घट गया है, तो ये आ गया नौ सौ seventy three rupees, nine hundred seventy three rupees आ गया। ठीक है, नौ सौ तिहत्तर रुपये आ गया है। और अभी हम क्या करते हैं, छः परसेंट हमारा पहले था तो अभी हम उसको फाइव परसेंट करते हैं, यानी जो हमारा पहला रेट था उससे हम घटाते हैं। तो देखो बॉन्ड का प्राइस बढ़ गया, यानी ये जो अभी रिलेशनशिप आ रहा है इसे ही हम मॉडिफाइड मैक्यूले Modified Duration से कैलकुलेट करते हैं और वही एम ड्यूरेशन आपको कैलकुलेट करके देता है। और ये जो भी आंसर आएगा ये परसेंटेज में आएगा। ठीक है, तो उसका एक फॉर्मूला होता है मैथ का, वो यहाँ पर मैंने लिख के रखा है। वहाँ पर आपको मैक्यूलर ड्यूरेशन लेना पड़ता है और उसको डिवाइड करना पड़ता है आपके वन प्लस यील्ड से, और फिर उसको आपको फ्रीक्वेंसी से भी डिवाइड करना पड़ता है, फ्रीक्वेंसी से, से भी डिवाइड करना पड़ता है। तो अभी हम शुरू करते हैं हमारे कैलकुलेशंस। जहाँ पर भी आपको कैलकुलेशन करना है वहाँ पर जाइए और is equal to लिख दीजिए। ठीक है, और आपको सबसे पहले आपका जो मैकेले ड्यूरेशन है जो हमने कैलकुलेट करके रखा है वो, ठीक है, उसके बाद आपको उसको डिवाइड करना है एक ब्रैकेट लेके वन प्लस आपका यील्ड, यील्ड यहाँ पर आपको पीरियड यील्ड लेना है, एनुअल यील्ड लेना नहीं है। और आप इसको आपको डिवाइड करना है आपके फ्रीक्वेंसी से, कूपन पेमेंट फ्रीक्वेंसी से, ठीक है। और सिंपली ओके प्रेस कर देना है। तो ये आ गया आपका modified duration with math formula, ठीक है। अभी इसको हम परसेंटेज में लेंगे और अभी ये गूगल शीट्स है तो मेरा अभी उसमें हाथ बैठा नहीं है कि मैं फटाफट जाके उसको ये कर दूँ। अभी भी मुझे नंबर ढूँढने में तकलीफ़ हो रही है, तो मैं आपको यहाँ पर ही उसको two point seven six percent ऐसा लिख के आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। तो ये जो Modified Duration आ गया ये two point seven six percent आ गया। इसका मतलब क्या है कि बॉन्ड अगर एक परसेंट बढ़े, इंटरेस्ट रेट एक परसेंट बढ़ेगा तो ये बॉन्ड का price two point seven six percent per year घटेगा, ठीक है। और तीन साल का बॉन्ड है तो इसको तीन से गुणाकार करना पड़ेगा ये आंसर का, वो हमने पिछले वीडियो में भी देखा है, ठीक है। तो इस तरह से हम Modified Duration का Math formula से भी आसानी से कैलकुलेशन कर सकते हो। अगर आपको एम ड्यूरेशन फंक्शन आपको ज़्यादा ये हो रहा है, मुश्किल लग रहा है, तो आप इसी फंक्शन से, इस फंक्शन से द्वारा, फंक्शन के द्वारा भी आप उसका कैलकुलेशन कर सकते हो। तो आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और वीडियो समझ में आया होगा। बस जाते आते एक थोड़ा सा फन, हम जब भी बॉन्ड बोलते थे तो हमें जेम्स बॉन्ड की याद आती थी। तो आपने भी काफ़ी सारी जेम्स बॉन्ड की मूवी देखी होंगी, तो आपका कौन सा सबसे फेवरेट जेम्स बॉन्ड का मूवी है वो भी मुझे कमेंट में बताइए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।